Welcome back to our YouTube channel Tech Guide Wasim. तो आज की वीडियो में आपको दिखाएंगे जो जेके बैंक की यूपीआई है वो वर्क नहीं कर रही है। तो इस वीडियो में आपको दिखाएंगे कि आप अपनी यूपीआई पिन रीसेट कैसे करोगे और आपका जो यूपीआई प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि और भी हेल्पफुल कंटेंट आप तक पहुँच सके। तो आपको आना होगा अपने मोबाइल फ़ोन के फ़ोन पे एप्लीकेशन पे। फ़ोन पे एप्लीकेशन पे आने के बाद यहाँ पे आपको साइड पे इस पे क्लिक करना होगा। इस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे प्रोफाइल एंड पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद आपको नीचे यहाँ पे बैंक अकाउंट का एक ऑप्शन आ रहा है, तो आपको यहाँ पे बैंक अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ से मैं अपनी डिटेल जो है वो हाइड कर रहा हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है साइड पे एरो एक, आपको इस पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद जैसे कि यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है यूपीआई पिन रीसेट का, तो आपको यहाँ पे रीसेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको बता रहा है कि आधार नंबर जो है वो लिंक है आपके बैंक के साथ, तो आपको यहाँ पे दूसरा वाला ऑप्शन आ रहा है डेबिट कार्ड एटीएम कार्ड, आपको ये सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको जैसे कि आपका एचडीएफसी बैंक है या जेके बैंक है, कोई भी बैंक है, तो आपको अपने कार्ड के जो लास्ट छः डिजिट हैं वो यहाँ पे आपको डालने हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे एक्सपायरी मंथ और ईयर डालना है। उसके बाद आपको प्रोसीड कर देना है। प्रोसीड करने के बाद आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा। ओटीपी डालने के बाद आपको बताएगा कि आप अपनी न्यू पिन डालो, आपको न्यू पिन डाल देनी है, आपका जो पिन है वो चेंज हो जाएगा। उसके बाद ईज़िली आप अपने फ़ोन पे पेटीएम की ट्रांजैक्शन कर सकते हो यूपीआई थ्रू। अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी कुछ कस्टमर है जो जेके बैंक के साथ है, उनकी जो प्रॉब्लम है वो फिर भी सॉल्व नहीं हो रही है यूपीआई पिन रीसेट करने के बाद, तो उनको अपने जो बैंक है यानी ब्रांच जो है उनको वहाँ से कांटेक्ट करना होगा। हो सके उनकी जो ई के वाई सी है वो पेंडिंग होगी, वहाँ से आपको वो केवाईसी करवानी होगी अपने ब्रांच से, जहाँ से भी आपने अकाउंट ओपन किया है, तो वहाँ से आपको अपनी री केवाईसी अपनी कर देनी है, या आपको अपने बैंक ब्रांच में जाना है, वहाँ पूछना है कि मेरा जो यूपीआई है वो वर्क नहीं कर रहा है। अगर आप रीसेट करते हो फिर भी वर्क नहीं कर रहा है उनके लिए, अगर आप का यूपीआई नहीं चल रहा है तो आपका जो मैंने सोल्यूशन यहाँ पे बताया कि आप अपनी पिन रीसेट करो, आपकी जो प्रॉब्लम है वो हंड्रेड परसेंट सोल्व हो जाएगी। अगर फिर भी नहीं होती है तो आपको फिर अपने ब्रांच से कांटेक्ट करना होगा, वहाँ से अपनी प्रॉब्लम सॉल्व करनी होगी। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, थैंक यू.